नमस्कार साथियों, आपके अपने YouTube channel Hindipedia में एक बार फिर से आप सभी का अभिनंदन। आइए आज हम सभी पढ़ते हैं काव्य गुण। ऐसे प्रश्नों का संकलन लेकर उपस्थित हुए हैं जो परीक्षाओं में प्रायः पूछे जाते हैं। ऐसे प्रश्न लेकर हम सामने हैं, तो आइए प्रश्नों पर चलते हैं। इससे पहले अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, ताकि हमारे द्वारा अपलोड किए गए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। इसी तरह प्रश्नों की श्रृंखला चलती रहेगी, तैयारी आपकी होती रहेगी। आइए चलते हैं पहले प्रश्न पर। पहला प्रश्न है, दिए गए वाक्यांश में निहित काव्य गुण का चयन कीजिए। ऐसा प्रश्न है। तो यहाँ पर पहला प्रश्न है, बतरस लालच लाल की मुरली धरी लुकाए, शौह करे भौहन हंसे then कहे नट जाए। यहाँ पर गुण की बात की जा रही है, काव्य गुण बताना है। तो काव्य गुण कैसे जानेंगे, इसको आप समझकर उत्तर करेंगे। हालांकि यहाँ प्रश्नों का उत्तर हमने पहले से ही टिक कर दिया है, जिससे आपको उत्तर ढूंढने में ज़्यादा दिक्कत ना हो। आज इसका अभ्यास करेंगे। ये ऐसे प्रश्न हैं जो परीक्षा में पूछे जा रहे हैं, इसलिए इनको पहले से ही टिक कर दिया है, बस याद कर लीजिए, यही प्रश्न आते हैं। तो चलिए, पहले प्रश्न का उत्तर मिल गया है। पहले प्रश्न का उत्तर है माधुर्य गुण। पहले प्रश्न का उत्तर है माधुर्य गुण। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, है रुंड गिरे गज झुंड गिरे, कटकट अपनी पर सुंड गिरे, भू पर है बिकल बितुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरि झुंड गिरे। इस तरह से दूसरा प्रश्न जो है आपके सामने है, है रुंड गिरे गज झुंड गिरे, कटकट अवनी पर सुंड गिरे, भू पर है बिकल बितुंड गिरे, लड़ते लड़ते अरि झुंड गिरे। अरि मतलब दुश्मन, दुश्मन का झुंड गिरा। तो यहाँ पर कौन सा गुण है? यहाँ पर ओज गुण, ओज गुण आपका है, जो सही विकल्प आपका है ओज गुण। चार विकल्पों में से सही गुण ओज है। अभी आप इसका अभ्यास कर लें, इसके बाद बताएंगे कि कैसे इन गुणों को हम निकालते हैं, काव्य में गुण कैसे पहचानते हैं। अगले वीडियो में इसका डिटेल लेकर उपस्थित होंगे कि काव्य में गुण कैसे पहचानें, गुण क्या होते हैं, काव्य गुण क्या होते हैं। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा श्रमुज्जला स्वतंत्रता पुकारती। यहाँ पर तीसरे प्रश्न के रूप में हम सभी देख पा रहे हैं कि यहाँ पर कौन सा गुण है। ओज है, माधुर्य है, प्रसाद है, आवेश है। ये आवेश ऐसे ऑप्शन बना दिया गया है। काव्य में तीन गुणों को मान्यता दी गई है, माधुर्य गुण, ओज गुण और प्रसाद गुण। इस तरह से हमेशा याद रखेंगे। तो हिमाद्रि तुंग श्रृंग से, हिमाद्रि तुंग श्रृंग से प्रबुद्ध शुद्ध भारती, स्वयं प्रभा समुज्ज्वला स्वतंत्रता पुकारती। इन प्रश्न को देखने के बाद पता चल रहा है कि इसमें कौन सा गुण होना चाहिए। तो इसमें आप देख पा रहे हैं इसमें ओज गुण है। ओज, जहाँ उत्साह या वीरता की बात होती है, ओज गुण वहाँ विद्यमान रहता है। अगला प्रश्न है, बढ़त बढ़त संपत्ति सलिल मन सरोज बढ़ जाए, घटत घटत फिर ना घटे वर समूल कुम्हलाए। इस तरह से यहाँ पर जो गुण बात की जा रही है, प्रसाद गुण, ओज गुण, माधुर्य गुण, आवेश गुण। तो आवेश चौथा विकल्प बनाया जा रहा है, लेकिन काव्य में तीन ही गुण माने गए हैं प्रमाणित रूप से, ओज गुण, माधुर्य गुण और प्रसाद गुण। तो इस तरह से यहाँ पर आपका सही विकल्प है प्रसाद गुण। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, राघव बोले देख जानकी के आंगन को, सुरगंगा का कमल मिला कैसे कानन को, नील मधुप को देखो देख वही उस कंजन कली ने स्वयं आगमन किया, कहाँ यह जनक लली ने। इस तरह से इस प्रश्न का अगर देखें तो ओज गुण, माधुर्य गुण, प्रसाद गुण और श्रृंगार गुण। यहाँ श्रृंगार को गुण बताया जा रहा है, जबकि श्रृंगार ऐसे ही ऑप्शन दे दिया गया है। गुण केवल तीन होते हैं, हमेशा याद रखिए गुण केवल तीन होते हैं। इस तरह से यहाँ पर माधुर्य गुण बताया जा रहा है कि यहाँ पर जो गुण विद्यमान है इसमें माधुर्य गुण है। राघव बोलो बोले देख जानकी के आंगन को, सुर गंगा का कमल मिला कैसे कानन को, नील मधुप को देख वही उस कंजन कंज कली ने स्वयं आगमन किया, कहाँ यह जनक लली ने। इस तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, वह कौन हमें ललकार रहा, सुन सकते हम ललकार नहीं, बह रहा नसों में रक्त अभी, इसमें पानी की धार नहीं। तो यहाँ पर अगर गुण की बात करें, माधुर्य गुण, प्रसाद गुण, ओज गुण, यहाँ पर भी आपका सही विकल्प है ओज गुण।
क्योंकि यहाँ पर उत्साह और वीरता का जो प्रभाव है, इस कारण से यहाँ पर भी ओज गुण है। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, अमी हलाहल मद भरे सेत श्याम रतनार, जियत मरत झुक झुक परति जेहि चितवत एक बार। तो यहाँ पर अगर आप देख पा रहे हैं कौन सा गुण है, माधुर्य गुण है, प्रसाद गुण है, ओज गुण है, श्रृंगार है। तो यहाँ श्रृंगार जो दिया गया विकल्प में यह रस है। चौथा विकल्प बनाने की कोशिश की गई है, लेकिन आपको तीन ही विकल्प सही लेकर चलना है। गुण हमेशा तीन होते हैं, प्रसाद गुण, माधुर्य गुण, ओज गुण। तो यहाँ पर अगर देखें श्वेत में श्वेत श्याम रतनार, जियत मरत झुक झुक परत चेह चितवत एक बार, अमी हला हल मद भरे। इस तरह से जो वाक्य कहा गया है इसमें देखें श्रृंगार रस की प्रधानता है, और जहाँ श्रृंगार रस की प्रधानता होती है वहाँ पर माधुर्य गुण ही होता है, वहाँ पर माधुर्य गुण ही होता है। तो इस तरह से आप कह सकते हैं श्रृंगार रस में, करुण रस में, शांत रस में माधुर्य गुण पाया जाता है। श्रृंगार और करुण और शांत रस जहाँ भी होंगे वहाँ पर माधुर्य गुण पाया जाता है। इसी तरह से एक एक गुणों के बारे में जानते जाएंगे। अगला प्रश्न आया, रहीमन धागा प्रेम का मत तोरो छिटकाए, टूटे से फिर ना जुरे, जुरे गांठ पर जाए। यहाँ पर देख रहे हैं कौन सा रस है, रस के अनुसार चलेंगे। तो यहाँ पर जो है स्वच्छंद विचारधारा की बात की गई है, सत्संग की बात की गई है। इस तरह से जब भजन कीर्तन आदि की बात की जाती है, नीति की बात की जाती है, तो वहाँ पर ना तो ओज गुण होता है, ना तो माधुर्य गुण होता है, वहाँ पर सीधे प्रसाद गुण होता है। वहाँ पर सीधे क्या होता है, प्रसाद गुण। चलिए, तो सही विकल्प आपका मिल गया प्रसाद गुण। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, कण कण में घोल रही मैं कण कण में घोल रही अली, आंसू के मिस प्यार किसी का, मैं पलकों में पाल रही हूँ यह सकन, सपना सुकुमार किसी का। यहाँ पर जो सपने पालने की बात है, श्रृंगार रस की बात है, तो आप सीधे समझ गए होंगे कि कौन सा गुण है। श्रृंगार, करुण और शांत रस में हमेशा कौन सा गुण होता है, माधुर्य गुण। इस तरह से हमेशा याद रखेंगे माधुर्य गुण होता है। तो यहाँ सही विकल्प आपका मिल गया माधुर्य गुण। अगले प्रश्न पर चलते हैं। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो उसको जिसके पास गरल हो, उसको क्या जो दंतहीन विषरहित विनीत सरल हो। यह जो है इस तरह से वर्णन किया जा रहा है, किसी वीरता की बात बताई जा रही है कि तुम वीर हो कायर हो, इस तरह की बात जब की जा रही है तो यहाँ पर कौन सा गुण विद्यमान है? यहाँ पर काव्य का जो गुण है ओज गुण विद्यमान है, ओज गुण। चलिए इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न जो हमारे सामने है, हो स्वसित पवन उनचास, पिता पक्ष से तुमुल, एकत्र वक्ष पर बहा वाष्प को उड़ा अतुल, शांत घूर्णावर्त तरंग भंग उठते पहाड़, जल राशि राशि जल पर चढ़ता चढ़ता खाता पछाड़। इस तरह से यहाँ पर जो काव्य पंक्ति दी गई है परीक्षा की दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसको ध्यान से देखेंगे इसमें कौन सा गुण है। हो शोषित पवन उनचास, पिता पक्ष से तुमुल, एकत्र वक्ष पर ब्रह्म ब्रह्म बहा वाष्प को उड़ा अतुल, शांत सत घूर्णावर्त तरंग भंग उठते पहाड़। इस तरह से जो यहाँ बात की जा रही है, अगर आप देख पा रहे हैं इसको तो इसमें कौन सा गुण होना चाहिए। इस समय यहाँ न तो प्रसाद गुण है न तो माधुर्य गुण है। तो यहाँ पर जो बात की जा रही है, ओज की बात की जा रही है, उत्साह की बात की जा रही है, तो यहाँ पर उत्साह और ओज होने के कारण कौन सा गुण विद्यमान हो गया? ओज गुण। ऐसे ही हमें समझना है, कभी गलती नहीं होगी। माधुर्य इसलिए नहीं है कि यहाँ पर श्रृंगार, शांत और करुण रस की बात नहीं की गई है। यहाँ पर जो बात की गई है उत्साह की, वीरता की, इस तरह से यहाँ प्रसाद गुण भी नहीं है, तो बचता है ओज गुण। इसी तरह से अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, देख सुदामा की दीन दशा, करुणा करी के करुणा निधि रोए, पानी परात को हाथ छुओ नहीं, नैनन के जल से पग धोए। शांत रस यहाँ है और शांत रस होने के कारण यहाँ पर कौन सा रस गुण होना चाहिए? यहाँ पर सही रूप से आपका माधुर्य गुण होना चाहिए। कौन सा गुण होना चाहिए? माधुर्य गुण होना ही चाहिए। चलिए अगले प्रश्न पर चल लेते हैं। मधुमय बसंत जीवन बन के वह अंतरिक्ष की लहरों में, वह अंतरिक्ष की लहरों में कब आए थे तुम चुपके से रजनी के पिछले पहरों में। यहाँ पर इस तरह से किसी आने की प्रतीक्षा की जा रही है, तो जब किसी के आने की प्रतीक्षा की जा रही है तो श्रृंगार रस, तो श्रृंगार रस होता है और श्रृंगार रस में कौन सा गुण होना चाहिए? कौन सा गुण होना चाहिए? माधुर्य गुण होना चाहिए। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, नयनों की नीलम की घाटी, नैनों की नीलम की घाटी जिस रसघन से छा जाती हो, वह क्रोध की जिससे अंतर की शीतलता ठंडक पाती हो। इस तरह से यहाँ पर भी देख पा रहे हैं तो यहाँ पर भी श्रृंगार रस की बात की जा रही है। और जब श्रृंगार रस की बात की जाए तो हमेशा आपको याद रखना है माधुर्य गुण ही होता है, माधुर्य गुण ही होता है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। चिक रही दिग्गज डोल मही, अहि लोल सागर खर भरे, मन हरख सब गंधर्व सुर मुनि, नाग किन्नर दुख टरे। इस तरह से यहाँ पर उत्साह की बात आ गई। उत्साह जब आ गया तो सीधे क्या हो गया? ओज गुण हो गया। तो ओज पर हमें सही का विकल्प चुन चयनित कर लेना है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न क्या है? करते अभिषेक पयोद हैं बलिहारी इस वेश की, हे मातृभूमि तू सत्य ही सगुण मूर्त सर्वेश की। इस तरह से देखिए यहाँ पर न तो माधुर्य है और न तो ओज है। कुछ बिनती सी बात की जा रही है, लेकिन मातृभूमि के लिए की जा रही है, सत्य की की जा रही है। तो यहाँ पर जो स्वच्छंद रूप से रस आया है, स्वच्छंद रस जो आया है, इस कारण से यहाँ प्रसाद गुण विद्यमान है। कौन सा गुण विद्यमान है? प्रसाद गुण विद्यमान है। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। वह रीति जो समस्त गुणों से युक्त है, वह रीति जो समस्त गुणों से युक्त है, तो काव्य रीतियां जो होती हैं वैदर्भी, पांचाली और गौड़ी, तीनों रीतियां होती हैं। तो काव्य रीतियों में यहाँ देखें तो वैदर्भी रीति है, वह रीति जो समस्त गुणों से युक्त है वैदर्भी, गौड़ी, पांचाली। इस तरह से आप देख पा रहे हैं यहाँ पर सही विकल्प आपका है वैदर्भी रीति। कौन सी रीत? वैदर्भी रीत। अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, ओज गुण से युक्त दीर्घ समासा रीति है। ओज गुण से युक्त दीर्घ समासा रीति है, तो कौन सी रीति है? गौड़ी, पांचाली, वैदर्भी, लाटी। यहाँ पर आप समझ पा रहे हैं ओज गुण से युक्त है तो कौन सी होती है? गौड़ी, गौड़ी, क्योंकि ओज गुण में गौड़ी विद्यमान रहती है। तो अगले वीडियो में हम सभी गुण और रीत के बारे में बात कर लेंगे। इस तरह से हमें कभी भी यह दिक्कत नहीं होगी कहाँ कौन सी रीत है, कहाँ कौन सा गुण है। इस पर विशेष चर्चा लेकर उपस्थित होंगे, एक क्लास लेंगे जिसके माध्यम से सभी प्रश्नों की चर्चा करेंगे। अभी आज हमने विकल्प प्रश्नों को लिया है, उस दिन डिटेल लेकर उपस्थित होंगे, इनके बारे में पूरी विधिवत जानकारी लेकर उपस्थित होंगे ताकि इनसे कोई डाउट रह न जाए। चलिए अगले प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से मध्यम मार्ग रीत किसे कहा गया है? मध्यम मार्गी रीत किसे कहा गया है? वैदर्भी को, लाटी को, गौड़ी को, पांचाली को। तो यहाँ पर अंतिम प्रश्न के रूप में आज का अंतिम प्रश्न है। तो यहाँ पर हम देख पा रहे हैं सही विकल्प हमने लगा रखा है पांचाली। तो पांचाली मध्यम मार्ग की रीति है जिसे बहुत ही काव्यशास्त्रियों द्वारा अपनाया जाता है। इसको आसानी से प्रयोग कर सकते हैं काव्य में। तो आज का यह वीडियो आपको कैसा लगा? वीडियो अच्छा लगा हो तो एक बार ज़रूर चैनल को Subscribe करें, हमें सपोर्ट करें, जिसके माध्यम से हम आगे भी वीडियो लेकर उपस्थित होते रहेंगे। तो आज का वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, दोस्तों में शेयर करिएगा। इसी तरह के वीडियो के लिए आप कमेंट करिए ताकि हम वीडियो बनाकर आपके लिए प्रस्तुत करें। आज यहीं तक, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।